जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पढ़ जाएं, तो आवाज भुलंद करनी पढ़ती है। बोल किलब आजाद है तेरे। दियूस क्लिक पर मेरे साथ। बोल किलब आजाद है तेरे। भूल सबाँ अब तक तेरी है। भारती जादा पार्टी का प्रचारत अंत्र फिर से किसानों को गाली देने लग गया। कंगना रनावत जोकी भारती जाहतापाटी की सबसे बड़ी चाटुकार हैं, इन्होंने हमारे किसानों को फिर से आतंकवादी बता दिया, और किसान को आतंकवादी बताया तो बताया, देश को भी गाली दे रही हैं अब ये, आपकी स्क्रीन्स पर इन्होंने क्या कहा, और चीन हम पर कभजा कर सके ताकि चीन हमारे कमजोर तूटे हुए देश पर कभजा कर सके और उसे चाइनीज कॉलोनी बना दे बिलकुल अमरीका की तरह बैठ जाओ मूर्क तुम लोगों की तरह हम अपने देश को नहीं बेच रहे हैं ये क्यों कहा कंगना रनावत ने कंगना र कह रहे हैं कि आखिर हम सब किसानों के प्रदर्शन के बारे में क्यों बात कर रहे हैं अगर आपको समझना है रिहाना की क्या शक्सियत है तो आपको ये समझना होगा कि सिर्फ ट्विटर में इन्हें 10 करोड लोग फॉलो करते हैं इनके 10 करोड समर्थक हैं सिर्फ ट्विट रियाना की हम बाद में बात करेंगे, उनकी एहमेद की हम बाद में बात करेंगे, सबसे पहले हैं बात करना चाहूंगा कंगनर अनावत की, इस एक बयान में इन्होंने किसानों को गाली दी, देश को गाली दी, ये जो औरत हैं, ये जो महिला हैं, बगैर गाली दिये, कुछ क देखिए उन्होंने भारत को चाइनीज कॉलोनी भी अपने मूँ से बता दिया इसके बाद रिहाना को उन्होंने मूर्ख कहा ना समझ कहा और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आपको शर्म नहीं आती देश के किसान को आतंकवाली बताते हुए आज मेरी घुजारिश है पुलीस से आज मेरी घुजारिश है ग्रह मंत्राले से मेरी घुजारिश है ट्विटर से कि कंगनार अनावत के ट्विटर हैंडल को तुरंत हटाया जाए क्योंकि बार-बार ये महिला अपने Twitter handle के जरी भड़काओ बयान देती है अब इन्होंने किसानों को आतंकवादी बता दिया है मैं आपसे जानना चाहता हूँ इनके जो समर्थक है अगर उनमें ये संदेश जाएगा जो जाचुका है जो किसानों को आतंकवादी बताते रहेंगे तो इससे क्या सर पड़ेगा मुझे बताईगे किसानों को आतंकवादी बताना ये कहां की सब भिता है भाई और फिर आगे कहती है कि ये जो किसान है वो हमारे देश को बाटने की कोशिश कर रहे हैं कि चीन हम पर कब्जा कर ले हमारे बीस सैनिक मारे जाते हैं महतरबा कगना बीस सैनिक शहीद हो जाते हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मुझ से आज तक चीन शब्द नहीं निकला है क्या आपने कभी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को को इस मुद्दे पर कट घरे में खड़ा किया है कि मेरे 20 जवान शहीद हो गए थे और खाप खामोश रहे उनके आक्रामक के बारे में उनके गुनहगार के बारे में चीन अब भी हमारी जमीन पर कब्जे किये बैठा हुआ है और उसके बारे में आपके मुझ से एक शब नही हुआ देश तुकडे टुकडे गैंग कौन है भाई अगर आज की तारीक में आपको लगता है कि मेरा देश तूटा हुआ है तो इसका जिम्मा किसी और का नहीं बलकि पिछले 6-7 सालों में जो सरकार चल रही है जिसने देश के अंदर तुकडे टुकडे गैंग और नजान कटघरे में वो सरकार है जो पिछले 6-7 सालों से सठा में जो तमाम राज्यों में सठा में रही है क्या उस सरकार को कटघरे में कड़ा करने की आपकी हिम्मत है मौतर्मा कंग्नार अनावत और सबसे ज्यादा हांसी असमद बात दोस्तों रिहाना ने जो कहा उसपर भारती विदेश मंत्राले की प्रतिक्रिया भी आ गई है रिहाना जो है वो कोई देश नहीं है वो एक private citizen है वो एक गायक है और उस पर भारती विदेश मंत्राले की प्रतिक्रिया भी आ गई है इसलिए तो मैं बोल रहा हूँ दोस्तों एक आदमी की इज़त बचानी के लिए इन लो प्रतिक्रिया जिसमें अर्धसत्य के अलावा कुछ नहीं है और सबसे बड़ा अर्धसत्य उनकी पहली प्रतिक्रिया में है तुमान निये विदेश मंत्राले क्या मुझे आपको याद दिलानी की जरूरत है कि राजसभा में ये बिल कैसे पारित हुआ था इस मुद्दे को जो है अडवाइजरी कमिटी को नहीं भेजा गया चर्चा के लिए नहीं भेजा गया शांसद इस पर अपनी राय रखना चाहते थे वो तक नहीं हुई और आपने जोर जबर्दस्ती से राजसभा में इसे पारित कर दिया क्या आप भूल गए कि महात्मा गांधी की मूर्ती के सामने आज़ाद भारत की इतियास में शायद पहली बार हुआ होगा जब इस तरह से बिल पारित करने के खिलाफ राजसभा के तमाम सदसे जो थे व वो बहात्मा गांधी की मूर्ती के सामने मौजूद थे सबसे बड़ा अर्दसद विदेश मंतराले की प्रतिक्रिया की पहली पंक्ती में आ चुका है दोस्तों और ये लोग अंतराश्ट्री तोर पर इस तरह से देश की नाक काट रहे हैं मगर मेरा बड़ा सवाल यही है क कि देखिये अगर यहां पर कोई देश बात करे तो बात समझा रहा है यहां पर रिहाना की बात पर यहां प्रतिक्रिया दी जा रही है मजाग बना कर रख दिया इन्होंने मेरे देश की विदेशनीती को आगे देखिये दोस्तों आगे इन्होंने क्या कहा है वो भी पढ़ उनकी भावनाओं का सम्मान करने के लिए हमने उनके साथ बाचीच शुरू कर दी है तो मैं विदेश मंतराली से पूछना चाहता हूँ कि अगर आपने उनकी भावनाओं का सम्मान किया है तो सिंगु बॉर्डर पर, गाजिपूर बॉर्डर पर या फिर शाजापुर बॉर्डर पर आपने Internet क्यों बंद कर दिया जोरिहाना भी उठा रही है, ग्रेटा थन्बग भी उठा रही है या जिम कॉस्टा भी उठा रहे है या मीना हैरिस भी उठा रही है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपने उस जगा पे इंटेनिट क्यों बंद किया आपने तमाम चीजों की प्रतिक्रिया यहां विदेश मंत्राले ने दे दी मगर आप हमें यह नहीं बता रहे हैं कि आपने वहां इंटेनिट बंद क्यों किया आज मैं आपको चुनौती देता हूँ और आपसे अपील करता हूँ अगर आप में हिम्मत है तो किसान को रामलीला मैदान में प्रदर्शन करने दो करने देंगे आप क्योंकि एक बार जब वो रामलीला मैदान में प्रदर्शन करता है जहां पर एक लाग के करीब लोग आ सकते हैं तब जाहिर सी बात है जो पूरा घेरा बंदी है दिल्ली की वो सब खत्म हो जाएगी याने कि अगर ट्राफिक में दिक्कत आ रही है उस इलाके में आपको इंट्रेनेट बंद करना पड़ रहा है तो वो सब बंद हो जाएगा ना आप उसे रामलीला मैदान में क्यों नहीं आने देते विदेश मंत्राले अपनी नाक इस तरह से कैसे कटवा सकती है देश की इज़त का सवाल है भाई देश की इज़त की तो आप बक्या मत उड़ देडिये एक प्राइविट सिटिजन क्या कह रहा है उस पर आपने रियाक्शन दे दिया वाकई दोस्तों मुझे बहुत दुख होता है कि भारती जनता पार्टी सरकार के अंतरगत चाहे कूट नीती हो विदेश नीती हो रक्षा नीती हो सब का मानों एक मजाग बनाया जा चुका है रिहाना क्या कहती है उस पर विदेश मंतराली की प्रतिक्रिया आ जाती है और उसमें अर्द सत्त के अलावा कुछ नहीं है हकीकत ये है कि लोग फार्म लॉस पर प्रतिक्रिया नहीं दे रहे हैं लोग इस बात पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि आप लोगों ने हमारे किसानों की घेरे बंदी कर दिया और उसके जरीए आप पूरी धिल्ली की घेरे बंदी कर रहे हैं। आपती इस बात को लेकर है, क्रपया इस मुद्बे पर फोकस कीजिए। माननी ये विदेश मंत्रा ले। दोस्तो दिक्कत क्या हैं कि बॉकलाट को आपको समझना पड़ेगा, ये मुद्धा बहुत बड़ा होता जा रहा है और मैं आपको बताना चाहता हूँ क्यूं। रिहाना की क्या है मैं आपको बाद में बताऊंगा, आपके सामने क्लाइमिट के बारे में पूर जोर तरीके से बात रखने वाली ग्रेटा थानबर्ग ने कहा है, यानि कि जिस तरह से किसान जहां प्रदर्शन कर रहे हैं, वहाँ पर इंटरनेट कार्ट दिया गया है, जिसका जिकर रिहाना ने भी किया, उसी बात का जिकर ग्रेटा थानबर्ग कर रही है, और ग्रेटा थानबर्ग तो करी रही हैं, अमरीकी कॉंग्रिसमें जिम जिंता जनक है, फॉरन अफेस समिती का सदस्य होने के नाते, मेरी निगाहा इस पूरे मामले पर है, शांतिपूर्ण प्रदश्चन करने का अधिकार सब को है, ये कोई और नहीं, बलकि अमरीकी कॉंग्रिसमेंट कह रहे हैं, आपके स्क्रीन्स पर दोस्तों, ये हैं मीना हैर एक बार फिर, मीना हैरिस, जो की उपराश्पती कमला हैरिस से की रिष्टदार हैं, वो और क्या कह रही हैं? की जिस तरह से इंटरिनेट काटा जा रहा है, जिस तरह से अर्द सैनिक बल हमला कर रहे हैं, उन तमाम चीजों को लेकर हमको चिंतित होना चाहिए. चाहे ग्रेटा थनबर्ग हो, रिहाना हो, जिम कॉस्टर, जो की वहां के कॉंग्रिसमेन हो, या फिर मीना हैरिस, ये तमाम लोग किन मुद्दों को उठा रहे हैं? वो ये थोड़ना कह रहे हैं की वो तीन कृष्टी कानून होने चाहिए, नहीं होने चाहिए. वो ये कह र रहे हैं, उन्हें सवाल अपनी सरकार से पूछना चाहिए, कि अगर इस सरकार के पास ढरने को कुछ नहीं है, अगर इस सरकार के पास चपाने को कुछ नहीं है, तो सिंगु बॉडर, घाजिपूर बॉडर, शाहजाँपूर, इन तमाम जगाउं पर इंटेनिट क्यों काड दिया गया है फोर जी क्यों निरस्ट कर दिया गया है मुझे सवाल का जवाब दीजिए ना आप और ये माननी रिंकिया के पापा इस ट्वीट के जरिये रिहाना को संदेश दे रहे हैं कि रिहाना देखिये किस तरह से पुलीस पर अत्याचार हुआ सांसद मनोच तिवारी अपने इसी मंच पर बैठकर पुलीस के साथ जो हिंसा हुई थी मैंने उसकी कड़ी भर्चना की थी मगर मैं आप से पूछना चाहता हूँ क्या आपकी हिम्मत है किसान नवरीद सिंग के लिए आवाज उठानी की वो नवरीद सिंग जिसका ट्राक्टर पलट गया था वो नवरीद सिंग जिसका परिवार पुलीस की थियोरी पर विश्वास नहीं करता उसका परिवार जो है इनसाफ की मांग कर रहा है और जो जो पुलीस की थियोरी के उलट बात रख रहे हैं उनके खिलाफ देश द्रोब का मुकदमा दर्ज किया जा रहा है देश भर में उनके खिलाफ F.I.R. दर्ज किया जा रहा है तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ मनोच तिवारी क्या आपने किसानों के लिए अपनी आवास बुलंद की क्योंकि मैंने अपने पुलीस वालों के लिए आवास बुलंद की जब लॉयर्ज ने जब वकीलों ने पुलीस वालों को मारा था तब भी मैंने अपने पुलीस वालों के लिए आवास बुलंद की मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मनोच तिवारी क्या आपने कभी भी पुलीस वालों की लिये आवाज बुलंद की जब उनकी वकीलों ने पिटाई की थी नमबर एक या फिर जब मेरे 20 जवान शहीद हो गए थे तब क्या आप अपने सरकार से आपने सवाल किया था या फिर उनकी शहादत को लेकर आप वोट बटोर रहे थे जैसा कि आपने पुलवामा में किया और आपके मुँसे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता पुलीस वालों की हित्मे बात करने से यह तस्वीर देखिए दोस्तों यहाँ पर मानिवर मनोच तिवारी मानिवर रिंकिया के पापा एक डीसीपी का गिरेबान पकड़ रहे हैं कोई और आदमी होता न वो अब तक जेल के अंदर होता तो कृपया मनोच तिवारी पुलीस वालों की तो आप बात मत कीजिए क्योंकि आप के मुझे ये शोभा बिलकुल नहीं देता बहुत दुक्की बात है दोस्तों पूरा प्रचार तंत्र फिर लग गया है किसानों को बदनाम करने के लिए मगर इसकी एवज में कुछ और नहीं हो रहा है जो मिसाले मैंने आपको दी हैं उससे यही प्रमानित होता है कि देश बदनाम हो रहा है इन में से जितने लोग आवाज उठा रहे हैं वो आवाज इसलिए उठा रहे हैं दोस्तों क्योंकि उन्हें लगता है कि किसानों को शांतिपून प्रदर्शन करने का अधिकार है और अगर वो प्रदर्शन कर रहे हैं तो आप internet को वहां से मत हटाईए आपने न सिर्फ internet हटा दिया यह देखिए तस्वीरे देखिए आप सडकों पर कील गाड रहे हैं आपने वहां बैरिकेडिंग कर दिये आपने स्थाई सिमेंट स्ट्रक्चर्स खड़े कर दिये इतना डर तीन सो तीन सीटों वाली सरकार को इतना डर और सबसे दुखी बात है दोस्तों कि विपक्ष भी जब यह आवाज उठाता है कि भई क्या ये पूरा मामला मोदी बनाम एंटी मोदी नहीं हो गया है तो इसका जवाब बहु भी दिया बवन खेरा ने और मुद्दा यहाँ पर यही उठता है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल उठेगा उस एक व्यक्ति की शक्सियत को बचाने के लिए आप इंटरनेट नहीं काड़ देंगे उस एक व्यक्ति की शक्सियत बचाने के लिए आप गतिरोध नहीं पैदा कर देंगे उस एक व्यक्ति की शक्सियत बचाने के लिए उसका करिश्मा बचाने के लिए आप सड़क पर कीले नहीं लगा देंगे क्योंकि उस एक व्यक्ति की इज़त बचाने के लिए आपने पूरे देश की इज़त की बखिया उधिर दी है दोस्तों रिहाना के बयान से आखिर भारती जयाता पार्टी का प्रचारतंतर क्यों बॉकलाया हुआ आपको एक बात समझना होगा मैं आपको पहले बता चुका हूँ इनके 10 करोड फॉलोवर्स सिर्फ ट्विटर पर हैं समर्थक सिर्फ ट्विटर पर हैं और इससे पहले आपके स्क्रीन्स पर आप देख सकते हैं इन्होंने मुद्दा उठाया था सुदान में सुदान में भी दोस्तों वहां का जो सैनिक ताना शाह था उसके खिलाफ वहां की जनता प्रदर्शन कर रही थी और रिहाना ने वो मुद्दा उठाया था और उनके उस मुद्दे उठाने का जबरदस्ट असर हुआ था उन्होंने क्या कहा था आपके स्क्रीन्स Military Rulers need to be held accountable Praying for no more killings or abuse today Fight for human rights in Africa and stand with protesters in Sudan क्या बोल रही है आप रिहाना कि सैनिक ताना शाहों को कोई अधिकार नहीं है लोगों के हकों को दबाने का मैं उनके मानुआधिकार के साथ खड़ी हूँ और हत्याएं नहीं होनी चाहिए और गाली गलोज नहीं होना चाहिए और मानुआधिकार हनन नहीं होना चाहिए इन्होंने सुडान का मुद्दा उठाया था और उसका नतीजा ये हुआ था कि एक भूचाल आ गया था बिलकुल और उसका सीधा असर सुडान पर पड़ा था बीजेपी इसलिए बॉकलाई हुई है मगर आज मैं पूछना चाहता हूँ आप सबक तो नहीं ले रहे हैं आप उल्टा उल्टी बुद्धी से और काम कर रहे हैं विनाश काली विपरीद बुद्धी आप पर बिलकुल फिट बैठता है क्यों मैं आपको बताता हूँ आपके सामने ये देखिए बिहार सरकार ने किया किया है यानि की कोई भी जो धरना करेगा रास्तों को रोखेगा या फिर किसी तरह का प्रदर्शन करेगा उसे सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी ये किसी और का नहीं बलकि भारती जहता पार्टी शासित बिहार का है यानि की अब ये हम लोगों का लोकतांत्रिक अधिकार चीन लेना चाहते हैं प्रदर्शन करने का कंगना रनावत के शब्दों में कितना जलील हो गया आप लोग मैं ये समझना चाहता हूँ आपसे कितना जलील हो गया आप लोग इस सरकार के अंतरगत भारती जाता पार्टी की सोच के अंतरगत लोकतंतर क्या होता है हम नहीं जानते हैं ये खबर देखिए दोस्तों हातरस का जो दुशकर्म हुआ था और उसके बाद हत्या हुई थी हातरस की गुडिया की उस मामले में मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि जो पत्रकार सिदीक कपन आये थे उनके खिलाफ आतंकवादियों वाली धारा लगा दी गई है और वो व्यक्ति महीनों से जेल में पड़ा हुआ है आपके सामने ये खबर देखिए ये आदमी लगातार गुहार लगा रहा है कि मेरे 90 साल की मा मृत्युशया पर है उनकी गंभीर हालत है कुछ दिनों पहले सुप्रीम कोट ने अजाज़त दी थी कि वो अपनी मा के साथ वीडियो कॉल कर सकें मगर क्या आप जानते हैं कि सिद्धीक कपन अपनी मा के साथ जब वीडियो कॉल कर रहे थे तो उनकी मा उन्हें पहचान नहीं पा रही थी उनकी हालत इतनी गंभीर है मगर सिद्धीक कपन को पांश दिनों के लिए रिहा नहीं कर सकते कहां है लोग तंत्रिस देश में दोस्तों इंसानियत कहां गई आपकी और अब तक उत्तरपदेश सरकार ऐसा कोई प्रमान पेश नहीं कर पाई कि सिद्धीक कपन अकातंकवादी है और ये खबर देखिए उननीस जन्वरी को क्या हुआ था दोस्तों सीतापुर के जो डियेम हैं उन्होंने 162 लोग जो की किसान के मुद्दों पर प्रदर्शन कर रहे थे उन पर सकती करते हुए दस लाक रुपे के बॉन्ड जो हैं उसका नोटिस जारी कर दिया था इलाबाद हाई कोट ने डियम सीतापुर को कड़ी भटकार लगाई नतीजा ये हुआ कि अब जाकर जो कि आलोग पांडे खबर दिखा रहे हैं अंडी टीवी के मतलब क्या हुआ इसका कि आखिरकार जो इन्होंने नोटिस जारी कर दिये थे 10 लाक रुपे वाले उन्हें खत्म करना पड़ रहा है जब इलाबाद हाई कोट ने फटकार लगाई आप जानते हैं मंदीपुनिया के मामले में कोट ने क्या कहा मंदीपुनिया के मामले में कोट ने कहा कि बेल जो है वो नियम होना चाहिए और जेल अपवाद यानि कि बहुत ही कम मौकों पर आपको शक्स को जेल पर भेजना चाहिए और ये कहकर उन्होंने मंदीपुनिया को रिहा कर दिया आज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि मंदी पुनियां और सिद्धी कपन के बीच का फर्क क्यों ये तमाम मुद्दे में आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि इस देश के अंदर लोकतंत्र तूट रहा है कंगना रनावत जब आप देश को ये कहती हैं कि देश बिखरा हुआ है तो आपको ये मुद्दे उठाने चाहिए आप मेरे देश को चाइनीज कॉलोनी बता रहे हो आपने जो शब्द कहे वो कोई और कहता तो उसके खिलाव अब तक देश द्रों का मुकद्मा दर्श कर दिया जाता लोकतंत्र की ये हालत है जो मैं अब आपको वतला रहूं अपने कारकरम में इन मुद्दों पर आपको गोर करना चाहिए मगर आप जैसे बीजेपी के चाटुकार से मैं अमीद नहीं कर सकता हूँ दोस्तो आप और हम इन मुद्दों से मूँ नहीं मोड सकते अब ये मुद्दा अंतराष्ट्री हो चला है और क्यों हो चला है जिस तरह से किसान जहां प्रदर्शन कर रहा है वहां पर internet काटा जा रहा है यह तमाम मुद्दों को लेकर अंतराश्य समुधाय चिंतत है और उसकी चिंता यही है और इन मुद्दों से हम मुऊ नहीं मोड सकते क्यूकि कहीं न कहीं ये हमारी साह का सवाल है हमारी देश की इज़त का सवाल है और अगर आप सही माइने में देश भक्त हैं तो इन मुद्दों को लेकर आपको चिंतित होना चाहिए वरना अगर आप भक्त हैं तो मेरी आपसे कोई अपील नहीं है नमस्कार